जियोग्राफी सब्जेक्ट के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों की प्रैक्टिस करने के लिए आप सभी लोगों का स्वागत है। तो पिछले लेक्चर में हम लोगों ने अपने प्रश्नों को जहां पर ख़त्म किया था उसी के आगे आज हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आज के अपने पहले प्रश्न पे। हमारा पहला प्रश्न है, विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा कहाँ पर है? तो जो विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है वो सुंदरवन का डेल्टा है और ये कहाँ पर है? ये पश्चिमी बंगाल में है। तो पश्चिमी बंगाल में सुंदरवन का डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, इस चीज़ को आप याद रखिएगा। आगे है, ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में किस नाम से जानते हैं? तो ब्रह्मपुत्र नदी के तीन नाम हैं। सबसे पहले ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत से निकलती है, तिब्बत में से सांगपो के नाम से जाना जाता है। यह ब्रह्मपुत्र नदी भारत में अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है और अरुणाचल प्रदेश में इसी ब्रह्मपुत्र नदी को दिहांग के नाम से जाना जाता है। और अरुणाचल प्रदेश के आगे जब ये असम में प्रवेश करती है तो असम में इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है। तो ब्रह्मपुत्र के बारे में तीन चीज़ें याद रखिएगा। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत से निकलती है, तिब्बत में इसका नाम सांगपो है। यह भारत में अरुणाचल प्रदेश से प्रवेश करती है, अरुणाचल प्रदेश में इसका नाम दिहांग है और अरुणाचल प्रदेश के आगे जब ये असम में बहती है तब इसका नाम ब्रह्मपुत्र हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, दक्षिण भारत की गंगा किसे कहते हैं? तो जो ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसमें कन्फ्यूजन होता है। एक दक्षिण भारत की गंगा है और दूसरी है दक्षिण गंगा, दक्षिण की गंगा या दक्षिण गंगा। तो दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा। दक्षिण भारत की गंगा जो हो है वो कावेरी नदी को कहते हैं। कावेरी नदी दक्षिण भारत की गंगा है और वृद्ध गंगा या फिर दक्षिण की गंगा किसे कहा जाता है? वो गोदावरी नदी को कहा जाता है। और ये गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है? ये महाराष्ट्र से निकलती है। आगे एक ऊपर हमारा प्रश्न अभी छूटा हुआ है, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो प्रायद्वीपीय भारत या दक्षिण भारत जिसे हम लोग कह सकते हैं उसकी सबसे लंबी नदी गोदावरी नदी है। और दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो दूसरे नंबर पे कृष्णा है। तो प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी नदी है। गोदावरी नदी को ही दक्षिण की गंगा या वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है। और यह गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है? यह गोदावरी नदी महाराष्ट्र के नासिक से निकलती है। आपसे यहाँ पर यह भी पूछा जा सकता है कि महाराष्ट्र के नासिक के किस पर्वत से गोदावरी नदी निकलती है? तो ये त्र्यंबकेश्वर पर्वत से हमारी गोदावरी नदी निकलती है। इसके बारे में याद रखिएगा, इसे दक्षिण गंगा कहते हैं, ठीक है। और दक्षिण भारत की गंगा किसे कहते हैं? दक्षिण भारत की गंगा कावेरी नदी को कहते हैं। इन दोनों में आप कंफ्यूज मत होइएगा, ये बार-बार आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आगे हम लोग बढ़ते हैं, नदी द्वारा लाए गए अवसाद का जमाव जब मुहाने पर होता है तो किसका निर्माण होता है? तो नदियों द्वारा जो अवसाद लाया जाता है जब वह मुहाने पर जमा हो जाता है तो डेल्टा का निर्माण होता है। और डेल्टा की आकृति कैसी होती है? जो डेल्टा की आकृति होती है वो त्रिभुजाकार होती है।
जो नदियां डेल्टा नहीं बनाती हैं उनके मुहाने को क्या कहते हैं? तो जो नदियां डेल्टा नहीं बनाती हैं उनके मुहाने को एस्चुरी कहते हैं या ज्वार नद मुख कहते हैं। तो ज्वार नद मुख या एस्चुरी कहते हैं जो डेल्टा नहीं बनाती हैं। यहाँ पर एक छोटा सा फिगर बना के आपको समझा देते हैं। मान लेते हैं ये नदी, यहाँ पर हमारा समुद्र है, ये हमारा क्या है, समुद्र है, ये नदी बह रही है और समुद्र में गिरने से पहले ये अनेक शाखाओं में विभाजित हो जाती है। अवसाद इसमें जमा हो जाते हैं जिससे ये अनेक शाखाओं में विभाजित हो जाती है। तो इसकी आकृति लगभग डेल्टा के समान बन जाती है, तो ये डेल्टा कहलाता है। ठीक है, तो इस प्रकार की नदियों के उदाहरण कौन से हैं? आपका गंगा है, यमुना, सॉरी यमुना तो इस गंगा की सहायक नदी है, गंगा है, गोदावरी है, कृष्णा है, कावेरी है, इस डेल्टा के उदाहरण है। और दूसरे प्रकार की नदी कौन सी होती है? मान लेते हैं ये हमारा समुद्र है, समुद्र में नदी को गिरना है और ये नदी आ रही है, सीधे इस समुद्र में गिर जाती है, इसकी कोई शाखा विभाजित नहीं होती है, सीधे समुद्र में गिर जाती है। तो इस प्रकार की नदी को एस्चुरी कहते हैं, ठीक है, या ज्वार नदमुख हिंदी में इसे कहते हैं। तो इस प्रकार की नदियों के कौन से उदाहरण हैं? आपका ताप्ती, नर्मदा, साबरमती, इस प्रकार की नदियों के उदाहरण हैं। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आप हमेशा याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, पश्चिम की ओर बहने वाली नदी कौन सी है जो डेल्टा नहीं बनाती है? तो पश्चिम की ओर बहने वाली नदी जो डेल्टा नहीं बनाती है, अब याद रखिएगा जो डेल्टा नहीं बनाएंगी तो वो क्या बनाएंगी? एस्चुरी या ज्वार नदमुख बनाएंगी। तो कौन सी नदियां हैं? नर्मदा और ताप्ती। नर्मदा, ताप्ती और साबरमती ये नदियां डेल्टा नहीं बनाती हैं, ये एस्चुरी और ज्वार नदमुख बनाती है। और सबसे बड़ी बात है कि ये पूरब से पश्चिम की ओर बहती है, इस तरफ बहती है, यानी कि अरब सागर में जाके ये गिरती हैं। आगे बढ़ते हैं, नर्मदा नदी का उद्गम स्थान कौन सा है? तो नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? अमरकंटक के पठार से निकलती है। और ये अमरकंटक का पठार कहाँ पर है? मध्य प्रदेश में है। नर्मदा नदी सबसे ज़्यादा कहाँ पर बहती है? तो नर्मदा नदी जो है अधिकांश रूप से आपके मध्य प्रदेश में बहती है। ये भी ध्यान रखिएगा कि सरदार सरोवर बांध कहाँ पर है? इसी नर्मदा नदी पर है। आपका सरदार सरोवर जी, सॉरी सरदार वल्लभ भाई पटेल की जो मूर्ति बनी है वो इसी नर्मदा नदी के ही किनारे बनी हुई है। आगे बढ़ते हैं, नदी के द्वारा, एक मिनट, नदी के द्वारा की जाने वाली काट छांट की क्रिया क्या कहलाती है? तो जब नदियां बहती हैं तो अपने किनारे की मिट्टी को ये काट देती हैं, तो इस क्रिया को हम लोग क्या कहते हैं? अपरदन कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, नदियां जब बहती हैं तो अपने साथ बहुत सारी चीज़ें जमा कर इकट्ठा कर देती हैं। क्या कर देती हैं? जमाव कर देती हैं। नदी के द्वारा जमा करने की क्रिया कहला क्या कहलाती है? तो ये निक्षेपण कहलाती हैं। तो नदियां बहुत सारी चीज़ें अपने साथ बहा कर ले आती हैं, उसका जब जमाव होता है तो उसको हम लोग निक्षेपण कहते हैं। और नदियां जब बहती हैं तो किनारे की मिट्टी कट जाती है, उस मिट्टी के कटने की क्रिया को अपरदन कहते हैं। गुजरात की जीवन रेखा कौन सी नदी है? तो गुजरात की जीवन रेखा नर्मदा नदी है, इसी पर सरदार सरोवर बांध बनाया गया है।
सर्वाधिक सीधी बहने वाली नदी कौन सी है? सर्वाधिक सीधी बहने वाली नदी यही आपकी नर्मदा नदी है। आगे बढ़ते हैं, भारत की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो भारत की सबसे लंबी सहायक नदी यमुना है। ये किस नदी की सहायक नदी है? ये गंगा की सहायक नदी है। ये प्रश्न तो आपको याद ही होगा कि भारत की सबसे लंबी सहायक नदी कौन सी है? तो सबसे लंबी सहायक नदी है यमुना। आगे बढ़ते हैं, भारत में सबसे बड़ा नदी बेसिन कौन सी नदी बनाती है? तो भारत में सबसे बड़ा नदी बेसिन यही भारत की सबसे लंबी नदी गंगा बनाती है। आगे बढ़ते हैं, असम का शोक किसे कहते हैं? तो असम का शोक ब्रह्मपुत्र नदी को कहते हैं। बंगाल का शोक किसे कहते हैं? तो बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहते हैं। और बिहार का शोक किसे कहते हैं? बिहार का शोक कोसी नदी को कहते हैं। इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, भारत की सबसे लंबी नहर कौन सी है? तो जो भारत की सबसे लंबी नहर है उसका नाम है इंदिरा गांधी नगर, सॉरी इंदिरा गांधी नहर, और ये राजस्थान से ही मुख्य रूप से होकर बहती है, इसे इसलिए इसे राजस्थान नहर के ही नाम से जानते हैं। राजस्थान, हरियाणा, पंजाब, इन आसपास के सारे राज्यों की जो सिंचाई होती है वो इंदिरा गांधी नहर के ही माध्यम से होती है और इसके सबसे लंबा विस्तार राजस्थान में है, इसलिए इसे राजस्थान नहर के भी नाम से जानते हैं। भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी कृत्रिम झील गोविंद बल्लभ पंत सागर झील है, जो कि उत्तर प्रदेश में है। अब यहाँ पर कुछ अध्ययन से संबंधित हमारे प्रश्न हैं और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। कम से कम 30-40 अध्ययन से संबंधित जो चीज़ें होती हैं उसको आप याद रख लीजिएगा। यहाँ पर तीन चीज़ ही दिया गया है। मिट्टी का अध्ययन क्या कहलाता है? तो जो मिट्टी का अध्ययन होता है उसको पेडोलॉजी कहते हैं। झीलों का अध्ययन क्या कहलाता है? झीलों का जो अध्ययन होता है उसको लिम्नोलॉजी कहते हैं। लिम्नोलॉजी झीलों का अध्ययन कहलाता है। चट्टानों का अध्ययन क्या कहलाता है? तो चट्टानों का अध्ययन पेट्रोलॉजी कहलाता है। इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, गुफाओं का अध्ययन, कवक का अध्ययन, शैवाल का अध्ययन, इन सारी चीज़ों को भी आप याद रखिएगा। सर्वाधिक उपजाऊ और सर्वाधिक मात्रा में पाई जाने वाली मिट्टी कौन सी है? तो भारत में सबसे अधिक मात्रा में पाई जाने वाली मिट्टी जलोढ़ मिट्टी है, जिसको हम लोग दोमट मिट्टी भी कहते हैं। दोनों एक ही हैं, ये दोनों के एक ही मिट्टी के दो नाम हैं, जलोढ़ मिट्टी या दोमट मिट्टी। ये भारत में सब सर्वाधिक मात्रा में पाई जाती है और ये सबसे ज़्यादा उपजाऊ भी होती है। आपकी गेहूं की जो फसल होती है वो इसी दोमट मिट्टी में ही होती है। अब ध्यान रखिएगा, ये जलोढ़ मिट्टी दो प्रकार की होती है, एक होता है खादर और दूसरा होता है बांगर। अब यहाँ पर कौन नई जलोढ़ मिट्टी होती है, कौन पुरानी जलोढ़ मिट्टी होती है, इसमें हम लोग बार-बार कंफ्यूज हो जाते हैं। तो ये ध्यान दीजिएगा, जो पुरानी, पुरानी मतलब होता है बेकार, बेकार बे, बांगर मतलब होता है बेकार। ऐसा समझ लीजिए, याद कर लीजिए कि बांगर का मतलब बेकार। बेकार कौन सी चीज़ होती है? जो पुरानी होती है, यानी पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहते हैं।
जो नई जलोढ़ मिट्टी होगी, नई मतलब अच्छी चीज़ें, खाने वाली चीज़ें, तो वो कैसी होंगी? खाने वाली, यानी कि खादर। तो नवीन जलोढ़ मिट्टी को खादर कहते हैं, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। कपास की खेती के लिए काली मिट्टी सबसे उत्तम होती है। ये एक आपको डाटा दिया गया है कि कपास की खेती सबसे अच्छी कहाँ पर होती है? काली मिट्टी में होती है। और इस काली मिट्टी को क्या कहते हैं? काली मिट्टी को ही हम लोग रेगुर मिट्टी के नाम से जानते हैं। आगे बढ़ते हैं। काली मिट्टी सर्वाधिक मात्रा में कहाँ पाई जाती है? तो काली मिट्टी सर्वाधिक मात्रा में महाराष्ट्र में पाई जाती है। अब यहाँ पर एक कॉमन सेंस आप समझ सकते हैं कि महाराष्ट्र में सबसे ज़्यादा मात्रा में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? काली मिट्टी पाई जाती है। काली मिट्टी का दूसरा नाम क्या है? रेगुर मिट्टी है। काली मिट्टी में कौन सी फसल होती है? कपास की फसल होती है। इसीलिए और कपास से बनाया क्या जाता है? सूती वस्त्र बनाया जाता है। इसलिए महाराष्ट्र में सूती वस्त्र की सबसे ज़्यादा मिलें हैं, यानी सूती कपड़ा सबसे ज़्यादा कहाँ बनाया जाता है? महाराष्ट्र में ही बनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं। लौह ऑक्साइड की अधिकता के कारण लाल मिट्टी का रंग किस प्रकार का हो जाता है? तो स्वाभाविक सी बात है, जो लाल मिट्टी होती है उसका रंग रंग कैसा होता है? उसका रंग लाल होता है। ये तो नॉर्मल सी बात है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा कि लाल रंग क्यों होता है? क्योंकि इसमें लौह ऑक्साइड पाया जाता है। तो लाल मिट्टी का रंग कैसा होता है? लाल होता है। क्यों होता है? क्योंकि इसमें लौह ऑक्साइड पाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। चाय की खेती के लिए कौन सी मिट्टी सबसे ज़्यादा उपयोगी होती है? तो चाय की जो खेती होती है उसके लिए लैटेराइट मिट्टी सबसे ज़्यादा उपयोगी होती है। यहाँ पर जो डाटा दिया गया है उसी डाटा के आधार पे हम लोग अपना प्रश्न बना लेंगे। चाय की खेती किस मिट्टी में होती है? तो चाय की खेती लैटेराइट मिट्टी में होती है। अब हमारा दूसरा प्रश्न बनता है कि लैटेराइट मिट्टी में कौन सा तत्व पाया जाता है? तो लैटेराइट मिट्टी में आयरन और सिलिका पाया जाता है। आयरन और सिलिका किस मिट्टी में पाया जाता है? लैटेराइट मिट्टी में पाया जाता है। लैटेराइट मिट्टी में कौन सी खेती होती है? लैटेराइट मिट्टी में चाय की खेती होती है। तो ये आज के हमारे महत्वपूर्ण प्रश्न थे। इसको आप एक बार देख लीजिएगा वीडियो को, आपको सारे प्रश्न याद हो जाएंगे। अगर आपको प्रश्न एक दो बार वीडियो को आप देख लेते हैं तो ये सारे प्रश्न आपको रट जाएंगे और यही प्रश्न आपको बार-बार एग्जाम में पूछे जाते हैं। हम लोग छोटी वीडियो इसलिए बनाते हैं क्योंकि आप उसको याद कर सकें, रट सकें। बड़ी वीडियो बनाने से उसको बड़ी वीडियो में लोग बोर हो जाते हैं, देख नहीं पाते हैं, इसलिए हम लोग बड़ी वीडियो नहीं बनाते हैं। तो चलिए मिलते हैं हम लोग अपने अगले किसी लेक्चर में। आप सभी लोगों को वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।